एक बार की बात है, एक छोटे शहर में एक पुरानी स्कूल था। स्कूल में बहुत सालों से कुछ अजीब घटनाएं हो रही थी। बच्चे कहते थे कि रात को आत्माएं स्कूल में घूमती हैं और अनजाने ध्वनियां सुनाई देती है। एक दिन तीन दोस्त सोचते हैं कि क्यों ना वे उस स्कूल में जाकर देखें कि सचमुच कुछ है या नहीं। रात को उन्होंने अपनी तालियों को लेकर स्कूल में जाने का फैसला किया। जब वे स्कूल पहुंचे तो वहां कुछ अजीब था। दीवारों से चीखें सुनाई दे रही थी और हवा में अजीब सी खुशबू फैली हुई थी। उन्होंने अपने दिल को बहादुरी दिखाने का निर्णय किया और आगे बढ़ते हुए आंखों में झांकते हैं। एक पुरानी किताब खुली पड़ी जिसमें कुछ अजीब चित्र और लेख थे। उन्होंने पढ़ना शुरू किया और तभी वहां से अजीब आवाज आई। वे दर की ओर दौड़े और देखा कि एक भूत उनकी तरफ आ रहा है। उन्होंने जल्दी से उसी रास्ते से घर की ओर बढ़ने का निर्णय किया। वे कभी भी उस स्कूल में वापस नहीं गए, लेकिन वह दिन उनके लिए हमेशा यादगार रहा। उन्होंने सिर्फ एक ही बात सीखी कि कभी-कभी अनजाने जगहों में जाने से बेहतर होता है हम अपने सुरक्षित घर में ही रहें। धुंध भरे पहाड़ों के बीच बसे एक विचित्र पुराने शहर में एक जीर्णशीर्ण हवेली थी जिसे ब्लैकवुड मैनर के नाम से जाना जाता था। किंवदंती है कि हवेली में उसकी पूर्व मालिक लेडी एवलिन ब्लैकवुड का भूत रहता था, जिनकी रहस्यमय परिस्थितियों में दुखद मृत्यु हो गई थी। एक तूफानी रात में साहसी किशोरों के एक समूह ने एक दूसरे को परित्यक्त हवेली में रात बिताने की चुनौती दी। स्थानीय लोगों की चेतावनियों के बावजूद वे चरमराते दरवाजों में प्रवेश कर गए, केवल टॉर्च की रोशनी और घबराहट भरी हंसी के साथ। जैसे जैसे रात बढ़ती गई, अजीब चीजें होने लगी। दरवाजे अपने आप बंद हो गए, खाली हॉलों में भयानक फुसफुसाहटें गूंजने लगी और ठंडे स्थानों ने उनकी रीढ़ में सिहरन पैदा कर दी। लेकिन किशोरों ने अपने डर को हंसते हुए टाल दिया। उन्हें यकीन हो गया कि यह सिर्फ उनकी कल्पनाएं थी जो जंगली चल रही थी। हालांकि जैसे ही घड़ी में आधी रात हुई, उन्हें हवेली की गहराई से खून जमा देने वाली चीख सुनाई दी। भय से भयभीत होकर वे आवाज का पीछा करते हुए अटारी तक गए, जहां उन्हें धूल और मकड़ी के जाले से ढका एक छिपा हुआ कमरा मिला। कमरे के केंद्र में फटे हुए काले फीते में लिपटी एक भूतिया आकृति खड़ी थी, खोखली आंखों वाला एक भूत और एक शोकपूर्ण विलाप। यह लेडी एवलिन ब्लैकवुड थी, जिसकी आत्मा सदियों से हवेली में फंसी हुई थी, अपनी असामयिक मृत्यु का प्रतिशोध मांग रही थी। हाड़ कंपा देने वाली चीख के साथ लेडी एवलिन घुसपैठियों की ओर बढ़ी। उनके बर्फीले स्पर्श ने उन्हें आतंकित कर भागने पर मजबूर कर दिया। उस रात के बाद से किसी ने भी ब्लैकवुड मैनर में दोबारा प्रवेश करने की हिम्मत नहीं की, क्योंकि इसकी दीवारों के भीतर छिपे तामसिक भूत के क्रोध को जगाने का डर था।